हेलो एवरीवन, आज हम class 10th के लिए पो-, आपकी जो पोएम है लास्ट जो बची है आपके सिलेबस में वो करने जा रहे हैं, the tale of custard the dragon. ठीक है बेटे, और ये आपकी लास्ट पोएम है यहाँ पर, इसमें 3 पेज है, 1 2 and 3, but in this video we are going to do only the one page, that is the first page. This is a very long poem बेटा। First of all understand the meaning of the, uh, poem name. Tale, tale means होता है कहानी, एंड अदर टेल इज, ये इसका मीनिंग होता है पूछ, तो इसको आप मिसअंडरस्टूड मत करना, ये टेल का मीनिंग क्या होता है, कहानी। ठीक है, और custard the Dragon, ये एक ही नाम है, कस्टर्ड को क्या बोला गया है यहाँ पर, ड्रैगन, इसका नाम है, ये ड्रैगन का क्या है, कस्टर्ड। तो ये देखो सबसे पहले this poem is written in style of a ballad, ballad के फॉर्म में लिखा गया है। ये बैलेड क्या होता है बेटा, एक गाए जाने वाला गीत। बैलेड क्या होता है, गाए जाने वाला गीत। अ सॉन्ग और poem that tells a story. ये जो बैलेड होता है ये सॉन्ग भी हो सकता है और ये पोएम भी होता है जो आपको, अ, किसी स्टोरी के बारे में बताते हैं। बेटे आपको क्लियर हो रही है ये चीज़? Okay. Uh, you must be familiar with ballads. Familiar क्या होता है, परिचित होना। आप नोन होंगे किसके, बैलेड्स की। That, uh, narrate tales of courage और हीरोइज्म। नरेट्स क्या होता है, बताना, वर्णन करना। टेल्स गाथाएं, कहानी। करेज मीन्स साहस की, और हीरोइज्म क्या होता है, हीरो की, मतलब नायक की। जो, आ, ऐसी ऐसी बैलेड्स होती हैं जो हमें कहानी बताती हैं किसकी, साहस की और हीरोइज्म की। ठीक है, करेज मीन्स क्या होता है बेटा, मैं यहाँ लिख देती हूँ साहस। This poem is a humorous, humorous क्या होता है, मजाकिया, फनी, कि पूरी पोएम में क्या है, फन है। And, uh, humorous ballad close to a parody. Parody क्या होता है, जिसमें हम कहना तो कुछ और चाहते हैं और कहते कुछ और है, मतलब व्यंग्य करते हैं एक दूसरे के ऊपर। And this is close to, पूरी पैरोडी नहीं है ये, but close to parody. Read it aloud and paying attention to the rhythm. इसमें रिदम भी हमने देखनी है, जैसे हाउस, माउस, वैगन, ड्रैगन, ये रिदमिक वर्ड है। जैसे हम इसने इसको हाउस ए का नेम दे दिया, हाउस की राइम किससे मिल रही है, माउस से, तो इसको भी क्या दे देंगे, ए नेम। लेकिन वैगन माउस से नहीं मिल रहा, डिफरेंट है, तो इसको हमने क्या नाम दिया, बी। ऐसे ही क्या है, ड्रैगन, ड्रैगन की साउंड हमें किससे मैच हो रही है, वैगन से, तो इसका भी नेम क्या हो गया, बी। तो इसको बोलते हैं बेटे राइम स्कीम। इसको क्या बोलते हैं, राइम स्कीम। ओके, क्लियर बेटे, is this clear to you? Rhyme scheme कैसे निकालते हैं? राइम स्कीम में हम A B C D E F तक नेम दे सकते हैं। जो मैच होती जाती है उनको सेम नेम देते हैं और जो आगे डिफरेंट आती है उनको अलग-अलग नेम देते हैं। जैसे हाउस की इनमें से किससे मैच हो रही थी, हाउस, माउस, स स की साउंड आ रही थी, अस, एस की, माउस, हाउस, तो हमने ए का नेम दे दिया। वैगन एन की साउंड आ रही है, ड्रैगन में भी एन की साउंड आ रही है, तो इसकी बी दे दिया। ठीक है बेटा, अब इसकी आप हिंदी में देखो explanation. Belinda lived in a little white house, ये हमारा पहला करेक्टर है, इसको मैं सर्कल कर रही हूँ, ये हमारा फर्स्ट करेक्टर है। बेलिंडा एक लड़की है, lived in a little white house, वो कौन से हाउस में रहती है? वाइट हाउस में रहती है, सफ़ेद रंग का घर है। With a little black kitten, ये हमारा सेकंड करेक्टर है। ब्लैक किटन क्या है? सेकंड करेक्टर है। And a little grey mouse, और एक यहाँ पर क्या है? ग्रे माउस भी है। एंड लिटिल येलो डॉग, एक येलो डॉग है। And little red wagon, wagon means यहाँ पर गाड़ी भी है एक रेड कलर की। And realio trilio little pet dragon, और एक पेट मीन्स क्या होता है? पालतू, जिसके बारे में पूरी स्टोरी है। ये बैलेड है बेटा, ड्रैगन the custard नाम जिसका उसका है। फिर से देख लो, बेलिंडा, ब्लैक किटन, किटन वैसे होता है बिल्ली का बच्चा, ठीक है, ब्लैक कलर का है। और लिटिल ग्रे माउस, और एक ग्रे कलर का माउस है। और इनकी नेम भी है बेटे आगे, जैसे कस्टर्ड, ड्रैगन का नेम क्या है यहाँ पर? कस्टर्ड। और एक लिटिल येलो डॉग भी है, और उनके पास एक छोटी सी रेड कलर की वैगन गाड़ी भी है। I think this is clear to you. And realio trilio little pet dragon, realio means ये इसको राइम देने के लिए बोल रखा है, ये कोई वर्ड नहीं होता, पोइट को एक फ्रीडम होती है अपने आप से वर्ड चूज़ करने की, राइम देने के लिए। तो रियल में और ट्रू, सच, सच में एक छोटा सा पेट डॉग होता है, प्यारा सा, सॉरी पेट ड्रैगन होता है, जिसका नाम क्या होता है? Custard. Clear? This first stanza is clear to you? Okay, come to the next. Now the name of the, हाँ, now the name of the little black kitten was Ink. अब आपको याद रखना पड़ेगा, ये जो हमने लिटिल ब्लैक किटन देखा था ना, ये वाला लिटिल ब्लैक किटन, इसका नाम क्या है? इंक है। इसमें कंफ्यूज मत हो जाना, इसका नाम क्या है? इंक है। And the little grey mouse, ये जो हमने सेकंड करेक्टर पढ़ा था, रीड किया था बेटा, इसका नेम क्या है हमारा? ब्लिंक। इसका नेम क्या है हमारा? ब्लिंक है। And the little yellow dog was sharp as mustard, और इसका नेम क्या है? मस्टर्ड। एक का नाम कस्टर्ड और एक का नाम मस्टर्ड, एक का नाम और दूसरा नाम mustard.
कस्टर्ड और एक का नाम
But the dragon was a coward. Coward क्या होता है बेटा? डरपोक। कावर्ड मैंने डरपोक। And she called him custard, और उसको क्या बोलते हैं ये? कस्टर्ड। किसको? ड्रैगन को। ड्रैगन ही, ड्रैगन ही लास्ट में हीरो निकलता है और उसको ये क्या बोलते हैं? कस्टर्ड बोलते हैं। ठीक है, आ, फिर से देख लो, जो लिटिल ब्लैक किटन है उसका नेम क्या है बोलो?
इंक।
इंक। और जो ग्रे माउस है, what was the name?
She called him, she कौन है यहाँ पर? शी ये हमारी बेलिंडा है। बेलिंडा उसको क्या कहकर पुकारती है? ब्लिंक, ब्लिंक कहती है।
Blink.
और येलो डॉग है उसको क्या बोलती हैं? मस्टर्ड। देखो एम कैपिटल, बी कैपिटल और आई कैपिटल, ये प्रॉपर नाउन नेम है इनके।
Mustard.
एंड the dragon का जो नेम है वो क्या है? कस्टर्ड है।
Custard.
ये इसमें आपको नेम पता चल गए, इसमें आपको क्या पता चले बेटा सभी के नेम।
नहीं।
ठीक है बेटा, विजिबल हो रहा है ना वीडियो में? ठीक है, नेक्स्ट देखो, Custard the dragon had big sharp teeth. Sharp क्या होता है? नुकीले टीथ है किसके? कस्टर्ड के, जो ड्रैगन है। And spikes on the top of him and scales underneath, और स्पाइक्स हैं उनके, नुकीली चीज़ बनी हुई है। एंड स्केल्स क्या होती हैं? धारियाँ, धारियाँ जैसे फिश की होती है उसके नीचे। Mouth like a fire place, और उसका जो मुंह है ना ऐसा लगता है फायर प्लेस हो, आग की भट्टी हो। और चिमनी फॉर ए नोज, और नाक कैसी लगती है? चिमनी के जैसी। And realio trilio drag, daggers on his toes, और उसके जो टोज है, पाँव के पंजे हैं, ऐसे क्या लगता है? डैगर्स हैं, मीन्स छुरे हो जैसे। और बार बार ये रिपीट हो रहा है, रेलियो ट्रिलियो। अब इसकी आप राइम स्कीम देखो, यहाँ पर किसकी साउंड आ रही है? इंक ऊपर कहीं आई है बेटा? इसमें एस की थी, इसमें एन की थी, तो ये इंक डिफरेंट हो गई ना। यदि आपको मान लो एग्जाम में सिर्फ यही स्टेंजा आ जाए और बोले कि इसकी राइम स्कीम निकाल लो, तो आप इसकी यहाँ से देखोगे इंक को क्या नाम दोगे? ए। बिंग, ब्लिंक को क्या नाम दोगे? ए ही दोगे। मस्टर्ड डी की साउंड आ रही है तो बी, और कस्टर्ड बी की साउंड आ रही है तो यहाँ पर बी। ठीक है, अब जो इसके अकॉर्डिंग देनी है तो आप इसमें C name, D name, A नहीं दे सकते यहाँ पर। अब जो आप बुक में पढ़ रहे हो ना, बेटा have you eraser, यदि आप बुक में पढ़ रहे हो इसको तो आप ए नेम नहीं दे सकते, क्योंकि ए हमने किस साउंड को दिया हुआ है? एस को दिया हुआ है ना। लेकिन एग्जाम में यदि आपके पास आती है तो आप इसमें अलग से नेम दे सकते हो। अब यहाँ पे ए बी नाम नहीं देना, क्योंकि जो इंक में के की साउंड आ रही है लास्ट में और के ऊपर है कहीं नहीं, तो इसको अलग नेम दो, क्या? सी। और इसमें भी के की साउंड आ रही है, इसका नाम सी। एंड मस्टर्ड में किसकी साउंड आई हुई है बेटा? डी की। डी के लिए ऊपर कहीं नहीं है तो इसका सी के बाद क्या आता है? डी, और ये डी। तो इसकी राइम स्कीम क्या हुई? सी, सी और D, D. Okay clear, come to the next. अच्छा ये देखो टिथ, थ की साउंड आ रही है टी एच, तो इसमें ऊपर मिल रही है ये साउंड कहीं आपको? नहीं, तो इसको क्या नाम देंगे? ई। और अंडरनीथ में भी ई। नोज, टोज, हाउस, माउस, इससे मिल रही है ना नोज, हाउस, तो ये वाली दोबारा क्या आ जाएगी? ए, ए। क्लियर, ये स्टेंजा क्लियर है आपको? कस्टर्ड the dragon उसके क्या है? बिग शार्प टिथ हैं। And spikes on the top of him, और उसके टॉप पर क्या है? स्पाइक्स हैं। स्केल्स क्या होती हैं? धारियां हैं। एंड माउथ किसकी तरह है? फायर प्लेस, जैसे आग की एक भट्टी हो। और चिमनी फॉर ए नोज, और चिमनी कैसे लग, नोज उसकी कैसी लगती है? एक चिमनी के जैसी। चिमनी क्या होती है? जैसे धुआं छोड़ती है, जब ऐसे सांस लेता है तो पूरी आवाज़ होती है। And realio trilio daggers on the टोज और उसके पाँव में ऐसे लगता है, जो उसके पाँव के नाखून हैं, पंजे हैं, वो कैसे लगते हैं? डैगर्स। डैगर्स क्या होता है? छुर्रा होता है, बड़ा चाकू होता है। ठीक है बेटा, come to done next. And today we will finish this video after completing this stanza. Belinda was as brave as a barrel full of bears. और जो बेलिंडा थी ना वो इतनी ब्रेव थी, मीन्स जैसे भालू हो, full of barrels. And Ink and Blink chased lions down the stairs. और इंक और ब्लिंक हमने ऊपर पढ़ा था, इंक कौन था बेटा? ब्लैक किटन। एंड ब्लिंक कौन थी? ग्रे माउस। वो क्या है, जैसे Ink and Blink chased, chased क्या होता है? पीछा करना। चेस्ड मीन्स क्या होता है बेटा? पीछा करना। वो किसका पीछा कर रहे हैं? लोयन का। Down the stairs, up the stairs होता है सीढ़ियों के ऊपर, और डाउन द स्टेयर्स क्या होते हैं? सीढ़ियों के नीचे। Mustard was as brave as a tiger in a rage. Rage क्या होता है? गुस्से में। रेज क्या होता है बेटा? गुस्से में। जो मस्टर्ड, मस्टर्ड किसका नेम था बेटा? यहाँ देखो आप, मस्टर्ड किसका नेम था? येलो डॉग का नेम था। और मस्टर्ड कैसा था? वो as brave as a tiger. Tiger क्या होता है? चीता, चीते की तरह ब्रेव था, जैसे कि जब वो गुस्से में होता है। And but Custard cried for a nice safe cage. और जो कस्टर्ड है, जो हमारा हीरो है स्टोरी का, वो क्या है, वो हर टाइम सेफ केज के लिए चिल्लाता रहता है कि मुझे क्या दो, ये सब मुझे तंग करते हैं और मुझे क्या मिल जाए, एक सेफ केज मिल जाए। तो इस स्टोरी में आपने क्या देखा, स्टोरी ही है ये बेटा, एक बैलेड है, ये पोएम है वैसे तो, ठीक है। इसको बैलेड पढ़ा आपने, व्हाट इज़ बैलेड? बैलेड क्या होता है? एक सिंगिंग सॉन्ग होता है जिसको गाया भी जा सकता है ना। इट टेल्स और narrates us about a story, ये स्टोरी के बारे में बताता है। और ये जो टेल ऑफ custard Dragon है, ये सारी हमारी कैसी है? ह्यूमरस है। कैसी है? ह्यूमरस है, मजाकिया है, फनी है, क्योंकि सारे करेक्टर इसमें बड़े फनी हैं। आप जैसे नेक्स्ट पेज पे पढ़ोगे आपको पता ही चल जाएगा। ठीक है बेटा, that's all for the today and thank you, have a nice day.